नमस्कार, मैं हूं दिव्या और आप देख रहे हैं सिटी हलचल। खबर जरा हटकर हम आपको कराते हैं दिन भर की तमाम ताज़ा खबरों से रूबरू। और आइए अब नजर डालते हैं आज के मुख्य समाचारों पर। सोमवार को सहारनपुर कमिश्नर चंद्र प्रकाश त्रिपाठी मुजफ्फरनगर पहुंचे, जहां उन्होंने कलेक्ट्रेट का निरीक्षण किया। इस दौरान उनके साथ उपायुक्त आभा गुप्ता, जिलाधिकारी राजीव शर्मा सहित सभी अधिकारी मौजूद रहे, जहां सहारनपुर कमिश्नर ने सभी विभागों का निरीक्षण कर कार्य की जानकारी ली। इस दौरान उन्होंने साफ सफाई, फाइलों के रखरखाव व गर्मी में पेयजल और आगंतुकों के बैठने की व्यवस्था को परखा। निरीक्षण के दौरान सभी व्यवस्थाएं सुचारू व ठीक मिली। मामला कस्बा मीरापुर का है, जहां 2 दिन पूर्व कस्बे के सर्राफा व्यापारी अभिनव से अज्ञात बदमाशों ने 2 लाख रुपए की नकदी और 10 तोला सोना लूट लिया था, जिस पर पुलिस ने कार्यवाही शुरू कर दी थी। रविवार देर रात पुलिस को मुखबिर द्वारा बदमाशों की सूचना मिली, जिस पर मीरापुर थानाध्यक्ष अरविंद कुमार सिंह ने टीम के साथ मिलकर बदमाशों की घेराबंदी की, जहां पुलिस और बदमाशों के बीच घंटों मुठभेड़ हुई, जिसमें 20,000 रुपए का इनामी बदमाश पुलिस की गोली लगने से घायल हो गया। वहीं पुलिस ने एक 20,000 के इनामी बदमाश को गिरफ्तार कर लिया। मुठभेड़ के दौरान एक पुलिसकर्मी गोली लगने से घायल हो गया। मामले की सूचना पर एसपी देहात अजय सहदेव और सीओ जानसठ एसकेएस प्रताप मौके पर पहुंचे। पुलिस ने घायल बदमाश और पुलिसकर्मी को चिकित्सालय में भर्ती कराया। बदमाशों के कब्जे से पुलिस ने तमंचे, कारतूस, लूटी गई रकम के 1,78,000 रुपए और सोना भी बरामद किया है।
ये ही बदमाश थे जी जिन्होंने मेरे बेटे पे वारदात करी थी।
अच्छा।
और मैं पुलिस की कार्रवाई से पूरी तरह से संतुष्ट हूँ।
पुलिस ने अपना बहुत अच्छा काम किया है।
इनका हम पूरे तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और इनका मान सम्मान में कोई कसर नहीं छोड़ने के।
ये ऐसे है कि थाना मीरापुर में इंस्पेक्टर मीरापुर को सूचना मिली थी कि कुछ बदमाश जिन्होंने 3 दिन पहले यहाँ पर जो घटना की थी वो पुनः कुछ घटना करने के लिए इधर आ रहे हैं। तो इनकी टीम ने चेकिंग शुरू की हुई थी और भूमा अड्डा की तरफ ये जब चेक कर रहे थे तो इस दौरान में एक मोटरसाइकिल आते नजर आई थी और जो मुखबिर था उसने इनको बताया कि ये संभवतः यही मोटरसाइकिल आ रही है। और जब उनको रोकने की कोशिश की तो बदमाश जो थे 3 थे एक मोटरसाइकिल के ऊपर और वो उन्होंने फायर किया पुलिस की तरफ और पुलिस करके फायर करके ये भागे। तो जब फायर किया गया तो उसमें एक सिपाही जो चेकिंग टीम में था उसको गोली लगी थी, वो भी घायल हुआ है, मगर पुलिस ने उनका पीछा किया है और इस स्पॉट पर आकर के बदमाशों के साथ गोलीबारी फिर हुई है, जिसमें एक बदमाश को तो गोली लगी है, एक पकड़ लिया गया है और एक जो बदमाश था वो भागने में सफल हुआ है। तो इनसे पूछताछ की गई, इनसे जब चेकिंग की गई है, पूछताछ की गई है, तो इन्होंने बताया है कि ये जो कुछ दिन पहले, 3 दिन पहले जो यहाँ पर एक सर्राफ के यहाँ जो लूटपाट की घटना हुई थी, ये उसमें थे और उनसे काफ़ी कैश और काफ़ी ऑर्नामेंट्स जो लूट में थे वो उनसे बरामद हुए हैं। और बाकी जो तीसरा बदमाश है उसकी पूछताछ की जा रही है और उसकी छानबीन की जा रही है और देखेंगे उसको भी बहुत जल्दी गिरफ्तार कर। इनसे 2 तो CMP 315 bore के बरामद हुए हैं, कुछ कारतूस हैं और जो एक मोटरसाइकिल है वो इनसे बरामद हुई है।
सोमवार को कलेक्ट्रेट स्थित जिला पंचायत सभागार में आबकारी की बची हुई 28 शराब की दुकानों का आवंटन ई लॉटरी प्रक्रिया के माध्यम से कराया गया, जिसमें उपायुक्त आभा गुप्ता, जिलाधिकारी राजीव शर्मा और जिला आबकारी अधिकारी अखिलेश कुमार सिंह मौजूद रहे। इस दौरान 17 देशी शराब, 6 विदेशी मदिरा और 5 बियर की दुकान शामिल है, जिसमें से 27 दुकानों का चयनित आवेदकों को आवंटन कर दिया गया, जबकि 28वीं दुकान का आवंटन इसलिए रद्द कर दिया क्योंकि आवेदक को पूर्व में ही 2 दुकानें आवंटित हो चुकी हैं। बाकी बची 45 दुकानों का आवंटन शासन के आदेश के अनुरूप किया जाएगा।
जो बची हुई हमारी दुकानें थी उनमें से 28 दुकानों का आज आवंटन होना था, जिसमें 17 देशी शराब की थी, 6 विदेशी मदिरा की थी और 5 बियर की थी। इनमें 70 एप्लीकेंट्स थे जो सभी स्वीकृत किए गए थे। इनके बीच में लॉटरी डाली गई और 28 में 27 दुकानें आवंटित हम कर चुके हैं। एक दुकान इसलिए रह गई है कि जिसको लॉटरी पड़ी थी उसको पूर्व में ही 2 दुकानें आवंटित हो चुकी थी।
कितनी दुकानें रह गई और कब आवंटन होगा उनका?
जितने जो
45 रह गई, 45 रह गई।
45 कुल रह गई हैं दुकानें, और 45 दुकानों को शासन जैसा निर्देशित करेगा उसके आधार पर हम लोग आवंटन करेंगे।
सोमवार को जिलाधिकारी राजीव शर्मा महिला चिकित्सालय में पहुंचे, जहां उन्होंने नई बिल्डिंग का निरीक्षण किया। इस दौरान कई प्रकार की खामियां पाई गई, जिस पर जिलाधिकारी ने इंजीनियर की क्लास लगाते हुए खामियों को सुधारने के आदेश दिए। वहीं उन्होंने बताया कि 27 मार्च तक सभी व्यवस्थाएं दुरुस्त कर ली जाएंगी, जिसके बाद 28 मार्च को नई बिल्डिंग का विधिवत रूप से शुभारंभ किया जाएगा। इस नई बिल्डिंग के बनने से जनता को काफी राहत मिलेगी।
दरअसल ये जो नया चिकित्सालय बना हुआ है 100 बेडेड, इसका लोकार्पण परसों होगा 28 तारीख को। तो यहाँ पे हम देखने आए हैं इसमें क्या कमियाँ रह गई हैं जो संबंधित लोगों को निर्देशित किया गया, और कल 10 बजे तक इसको पूरी तरह से तैयार करा लिया जाए। लोकार्पण के बाद जो है यहाँ पे इसको फंक्शनल किया जाएगा।
रविवार को विश्व क्षय रोग दिवस के अवसर पर टाउन हॉल मैदान से जन जागरूकता रैली का आयोजन किया गया। रैली का शुभारंभ मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर PS Mishra द्वारा किया गया।
जन जागरूकता रैली टाउन हॉल मैदान से प्रारंभ होकर नगर के मुख्य मार्गों से होती हुई जिला चिकित्सालय प्रांगण में संपन्न हुई, जिसमें सभी चिकित्सक शामिल रहे। इस दौरान केंद्र सरकार द्वारा 2025 तक देश को टीबी मुक्त बनाने के उद्देश्य से सभी को जागरूक किया गया।
हाँ, हम लोगों ने टीबी जागरूकता रैली निकाली। जैसे आप लोगों को पता है कि दुनिया के लगभग एक तिहाई मरीज हमारे देश में हैं और उनमें से एक तिहाई मरीज हमारे प्रदेश में हैं। तो इस स्थिति की गंभीरता का आप समझ सकते हैं कितनी गंभीर स्थिति हमारे प्रदेश में, और सरकार इस पर क्या ध्यान दे रही है। प्रधानमंत्री जी हमारे विशेष ध्यान दे रहे हैं। हम मरीजों को सारी अच्छी विश्व स्तरीय दवाइयाँ उपलब्ध करा रहे हैं, उनके पोषण के लिए 500 रुपये महीना दे रहे हैं, आने जाने का किराया भी दे रहे हैं। तो इन सब का प्रचार प्रसार भी जरूरी है ताकि पता तो रहे कि कहाँ पे दवाई मिल रही है, क्या सुविधाएं मिल रही है। तो उस जागरूकता के लिए हमने रैली निकाली थी, तो यही हमारा उद्देश्य था।
सोमवार को अपर आयुक्त सहारनपुर आभा गुप्ता ने जानसठ तहसील का वार्षिक निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने तहसील के सभी विभागों की जांच की, वहीं उन्होंने फाइलों के रखरखाव और अन्य व्यवस्थाओं को परखा। अपर आयुक्त ने एसडीएम जानसठ गजल भारद्वाज को शिकायत के निस्तारण करने और योजनाओं को जन जन तक पहुंचाने के निर्देश दिए। निरीक्षण के दौरान तहसील में किसी भी प्रकार की खामियां नहीं पाई गई। केंद्र सरकार द्वारा 2025 तक देश को मुक्त बनाने की मुहिम शुरू हो गई है, जिसको लेकर देश के चिकित्सकों में अभियान चलाए जा रहे हैं। इसी कड़ी में जिला चिकित्सालय द्वारा DRTB केंद्र की स्थापना की गई है, जिसको सोमवार को जिलाधिकारी राजीव शर्मा द्वारा फीता काटकर उद्घाटन किया गया। इस केंद्र पर टीबी के मरीजों का पूर्ण उपचार किया जाएगा। जिलाधिकारी राजीव शर्मा ने बताया कि जिला चिकित्सालय की टीम अभियान चलाकर प्रत्येक मोहल्ले से टीबी के मरीजों की जांच करेगी और यदि टीबी के मरीज मिलते हैं तो उन्हें DRTB केंद्र पर लाया जाएगा, जहां चिकित्सकों के द्वारा उन्हें पूर्ण उपचार उपलब्ध कराया जाएगा।
हाँ, टीबी के बारे में ये है कि हम लोगों को टीबी मुक्त होना है 2025 तक। उसके लिए देश में, प्रदेश में और ज़िले में भी अभियान चलाए जा रहे हैं और इन अभियानों के तहत एक वार्ड बनाया गया है जिसमें जो टीबी के सस्पेक्ट पेशेंट्स होंगे उनको लाके यहाँ रखा जाएगा और जो भी प्रिस्क्राइब टेस्ट हैं वो सब कराने के बाद फिर उनका उपचार कराया जाएगा।
मामला जनपद शामली के थाना भवन का है, जहां एक महिला ने कस्बे पटाखा व्यापारी पर बलात्कार करने का आरोप लगाया। पीड़िता ने बताया कि थाना भवन के मोहल्ला खैल निवासी पटाखा व्यापारी हाजी वकील अहमद उसे लोनी से काम दिलाने के बहाने थाना भवन ले आया था, जहां उसने एक कमरे में ले जाकर उसे तमंचे से आतंकित किया और उसके साथ बलात्कार की घटना को अंजाम दिया। वहीं पीड़िता ने बताया कि किसी को बताने पर व्यापारी ने उसे जान से मारने की धमकी भी दी। डरी सहमी पीड़िता थाने में पहुंची और पुलिस को अपनी आप बीती बताई। वहीं पुलिस ने मामला दर्ज कर पीड़िता को मेडिकल के लिए भेज दिया और जांच शुरू कर दी।
मेरे साथ हाजी वकील ने मुझे कहा कि तुम हमारे यहाँ आना थाने भवन में और मुझसे कहा कि मैं तुम्हें अपनी फैक्ट्री में काम दूंगा।
अच्छा।
पटाखों की फैक्ट्री है उसकी।
अच्छा।
वहाँ पे मुझे बुलाया, बुलाने के बाद में कहने लगा कि मैंने रूम लिया है आपके लिए, वहाँ चलो।
अच्छा।
और वहाँ पर आप रहना और काम दूंगा।
अच्छा।
हमने कहा ठीक, हम चले गए वहाँ पर। वहाँ पे जाने के बाद में रूम के अंदर ले जाके बोला आप यहाँ रहना और सुबह से आपको कंपनी इसमें फैक्ट्री में लेके जाएंगे।
अच्छा।
वहाँ ले जाने के बाद हमारे साथ ये छेड़छाड़ ज़बरदस्ती करी और करने के बाद कहा बंदूक मेरी कनपट्टी पर रख दी कि जैसे मैं कहूँ ऐसे ही करना, वरना तो मैं तुझे जान से मार दूँगा।
मामला सिविल लाइंस थाना क्षेत्र के मोहल्ला हाजीपुरा का है, जहां महसर जहां पत्नी शाहनवाज का खाता जिला परिषद के सामने स्थित ICICI bank में है। 24 मार्च को महिला के फोन पर 14 मैसेज आए, जिसमें महिला के खाते से 1,37,000 रुपए निकालने की सूचना दी गई थी, जबकि महिला व उसके पति ने खाते से किसी भी प्रकार की कोई धनराशि नहीं निकाली। पीड़िता के पति ने मामले की सूचना ब्रांच मैनेजर को दी, जिस पर मैनेजर ने सोमवार को बैंक आने के लिए कहा। पीड़िता का पति बैंक में पहुंचा, जहां उसने ब्रांच मैनेजर से घटना बताई और कार्यवाही की मांग की, लेकिन बैंक कर्मचारियों ने पीड़ित की नहीं सुनी और उसे टालते रहे। पीड़ित ने जिला प्रशासन से न्याय की गुहार लगाई है।
परसों 24 तारीख में 5:17 को मेरे पे मैसेज आया, 14 मैसेज एक साथ 1,37,000 रुपये अकाउंट में से कट गए, जिसमें एंट्री दिखाई। मैंने मिनी स्टेटमेंट निकाला, उसमें 7,000 10-10 बार करके 10-10 हज़ार करके निकाले थे। सर मैंने फ़ोन किया इधर ब्रांच मैनेजर, उसको कहने लगे 2 दिन तो बैंक बंद है, सैटरडे में आओ आप, सोमवार में आ जाओ। सोमवार में आया जी, अभी कुछ वो नहीं दे रही हैं, बोल रहे हमें कैसे बताएं क्या करें बताओ। इससे पहले भी एक दफ़ा 37,000 रुपये काटे थे, उसके लिए बोल दिया था 37,000 रुपये हमने तुम्हारी FD कर दी है। वो 5 महीने बाद भागा दौड़ी करने से मेरे को मिले हैं। बैंक जिला परिषद के सामने ICICI bank, मेरी वाइफ का अकाउंट है, ये आज तक जू का तू रखा हुआ, डेबिट कार्ड भी हर चीज़ जू के तू है, ये एक बार भी इस्तेमाल नहीं हुआ आज तक। बैंक मैनेजर से बात हुई, बोलते हैं देखते हैं अभी कैसे निकालेंगे।
20 मार्च को सुप्रीम कोर्ट ने SC/ST act पर नया फैसला सुनाया था, जिसमें एक्ट के तहत तुरंत गिरफ्तारी के स्थान पर DSP rank के अधिकारी द्वारा जांच के आदेश दिए गए हैं, जिसमें दलित समाज में रोष व्याप्त है, जिसको लेकर सोमवार को बहुजन सशक्तिकरण संघ के बैनर तले सैकड़ों लोग जिलाधिकारी कार्यालय पहुंचे, जहां उन्होंने केंद्र सरकार और राष्ट्रपति को संबोधित ज्ञापन जिला प्रशासन को सौंपा। इस दौरान उन्होंने मांग की है कि SC/ST act को पुनः लागू किया जाए, जिससे दलित समाज पर होने वाले अत्याचारों में कमी हो सके।
मामला यह है, अभी 20 तारीख को जो सुप्रीम कोर्ट ने आदेश किए हैं कि SC/ST act में तुरंत गिरफ्तारी नहीं होगी, उसकी DSP rank के आदमी से पहले जांच होगी, उसके बाद गिरफ्तारी होगी। जो इस कानून को निष्प्रभावी किया गया है। हम उसे पुनः सर्वोच्च न्यायालय से मांग करने आए हैं कि उसे पुनः उसी एक्ट के तहत लागू किया जाए, क्योंकि वर्षों से दलित समाज पर जो अत्याचार हो रहे हैं वो अत्याचार और ज्यादा बढ़ेंगे अब इस कानून के आने से, क्योंकि थानों में रिपोर्टें नहीं लिखी जाती, बलात्कार तलक की रिपोर्ट नहीं लिखी जाती। कानून लाने थे तो बलात्कार पे लाते, लड़कियों पर लाते, शिक्षा पर कोई कानून लाते, और जो है अत्याचार है ये और ज्यादा बढ़ेंगे। इससे हमारा समाज बड़ा आक्रोशित है। इसी मांग को हम यहाँ लेकर आए हैं।
मामला जनपद शामली के कांधला का है, जहां पुलिस को मुखबिर द्वारा सूचना मिली कि किवाना रोड पर कुछ लुटेरे लूट की घटना को अंजाम देकर फरार होने वाले हैं, जिस पर पुलिस ने बदमाशों की घेराबंदी की, जहां पुलिस ने 4 लुटेरों को गिरफ्तार कर लिया, जिनके कब्जे से पुलिस ने एक आल्टो कार, 4 मोबाइल, 15,000 रुपए की नकदी और चाकू बरामद किए हैं। पुलिस ने चारों शातिर लुटेरों को मुकदमा दर्ज कर जेल भेज दिया।
ये कल रात का मामला है और एक ट्रक जो खाली ट्रक था और ड्राइवर अपने क्लीनर के साथ जा रहा था किवाना रोड पे, तो एक कार सवार जिसमें 4 लोग थे उसकी गाड़ी को रोककर मारपीट की है, तो उसके 15,000 रुपये छीन लिए, मोबाइल छीन लिए। और फिर 100 नंबर पे सूचना हुई, हमारे PRB की सक्रियता और थाने की सक्रियता से घेराबंदी करके इनको पकड़ लिया गया। इसमें छपरौली है यहाँ पे बागपत के 3 लोग तो वहाँ के रहने वाले हैं और एक उनके यहाँ जो क्लीनर है चौथे व्यक्ति वो पानीपत में रह रहा है जो उत्तराखंड के रहने वाला है। जो अनुज है उसमें वो बता रहा था, खुद बता रहा था कि एक बार लूट में जेल गया हुआ है। बाकी इसकी जांच करके आवश्यक कार्रवाई।
मामला जिलाधिकारी कार्यालय का है, जहां त्रिवेणी शुगर मिल खतौली के दर्जनों कर्मचारी जिलाधिकारी कार्यालय पहुंचे, जहां उन्होंने बताया कि शुगर मिल कर्मचारियों को वर्तमान समय में 4 से 5 हजार रुपए प्रति माह वेतन के रूप में दे रहा है, जबकि सभी कर्मचारी कम से कम 13,000 रुपए प्रति माह के कार्यकार हैं। उन्होंने राज्यपाल को संबोधित ज्ञापन जिला प्रशासन को सौंपते हुए इच्छा मृत्यु की मांग की है। उन्होंने कहा कि इतने वेतन में घर चलाना मुश्किल है। कर्मचारियों ने मांग की है कि उनका वेतन बढ़ाया जाए, अन्यथा उन्हें इच्छा मृत्यु दी जाए।
ये है, हम त्रिवेणी शुगर मिल कर्मचारी के कर्मचारी हैं खतौली के। अच्छा। हमारी जो मांगे हैं, जो गवर्नमेंट का आदेश है उसके अनुसार कम से कम जो अंगूठा टेक है उसका वेतन 13,235 रुपये है, लेकिन ये दे रहे 6,000 5,000 रुपये। 7-8 साल से हम जब भी मांग करें अपनी कानून के अनुसार 14 दिन का नोटिस दिया जाता है। यूनियन 14 दिन का नोटिस देगा कानून के अनुसार। 14 दिन का हम नोटिस देते हैं तो उसमें पुलिस प्रशासन एक तरफा 7-70 कर देगी, 10-10 लाख के मुचल के हमें जो आदेश कर देगी। अगर हम ये शुगर मिल वाले कोर्ट से जो 10 साल पहले निकाले गए थे, दो दो बार जीत गए, यहाँ अब अपनी ये इच्छा मृत्यु देना है मजदूर कि भाई उधर तो मिल वाला हमारी बात नहीं सुन रहा, उधर पुलिस प्रशासन हमारी बात नहीं सुन रही।
इसके बाद कोई चारा ही नहीं, कहाँ जाए हम। डीएम हमने राज्यपाल के को जो है ज्ञापन दे दिया डीएम के द्वारा।
हम यहाँ 6 मृत्यु मांगना आएगी। जब हमें पैसे नहीं मिलते 5,000 6,000 देना है बस।
अच्छा।
जो भी 1.5 महीने में तनख्वाह मिले और जो कहना है तो पुलिस डंडा बजाता है, ये बाहर काटता है मिल में से। यहाँ डीएम साहब के यहाँ आए।
एनजीटी द्वारा 10 साल पुराने किसानों को ट्रैक्टरों का प्रतिबंधित करने के मामले में किसान गुस्साए हुए हैं। इस मामले को लेकर 27 मार्च को भारतीय किसान यूनियन मुख्यालय घेराव करने की तैयारी में है। इसी कड़ी में सोमवार को नगर के गांव सुजड़ू में भारतीय किसान यूनियन की बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें भारी संख्या में किसान मौजूद रहे, जहां मुख्य अतिथि के रूप में भाकियू नेता गौरव टिकैत पहुंचे, जिन्होंने किसानों से भारी संख्या में पहुंचने का आह्वान किया।
को जो भारत सरकार की तरफ से एनजीटी का एक नाम लेकर कि भाई 10 साल पुराने जो व्हीकल किसानों के उसको एनसीआर में बंद कर दिया जाएगा, इससे बड़ा तुगलकी फरमान मेरे हिसाब से नहीं हो सकता ना। इससे बड़ा अत्याचार अगर जिस तरीके से सरकार करना चाह रही, 10 साल पुराने जो है चीजें, जो ट्रैक्टर है या फिर उसके पंपिंग सेट है, उसको पूर्णतः बंद कर रहे। उसी की तैयारी के लिए आज सुजड़ू गांव में ये पंचायत का आयोजन किया गया। 27 तारीख को या तो ये कानून वापिस होगा, ये हमारे जो है ट्रैक्टर नहीं दिए, हम कहाँ लेके जाएंगे कबाड़े के भाव में, कौन उसको ले लगा, 10-10 साल में तो कुछ भी नहीं बिगड़ता ट्रैक्टर का। तो ये कानून को जो है वापसी लेने के लिए पूरे प्रदेश भर का, बल्कि देश भर का पूरा आंदोलन है। और इसमें ये तो कानून बदला जाएगा, नहीं तो फिर जो है डीएम को उसको चाबी सौंप दी जाएगी और पूरा शहर कल जो है हजारों ट्रैक्टर, 2000 से भी ऊपर ट्रैक्टर जो है जिले में आ रहे हैं।
सोमवार को नई मंडी स्थित किड्जी प्ले स्कूल में ग्रेजुएशन सेरेमनी का आयोजन किया गया, जिसमें सीनियर केजी के उत्तीर्ण बच्चों को सम्मानित किया गया। इस दौरान स्कूल की प्रधानाचार्य शालिनी जैन ने बच्चों को मेडल पहनाए और परीक्षा फल वितरित किए। वहीं उन्होंने बच्चों के उज्जवल भविष्य की कामना भी की।
आज हमने स्कूल में ग्रेजुएशन सेरेमनी का ऑर्गेनाइज करा है। रीज़न की सीनियर किड्जी जो है प्ले क्लास से सीनियर केजी क्लास तक 4 क्लासेस प्रोवाइड कराता है, play, nursery, junior KG and senior KG। तो जो बच्चे सीनियर केजी से पास आउट होते हैं उनके लिए हम लोगों ने आज ग्रेजुएशन सेरेमनी का अरेंजमेंट किया है। बेसिकली उन बच्चों को उनके सक्सेस के लिए उनके पेरेंट्स को बेस्ट विशेस दी हैं अपनी तरफ से, और बच्चों को अलग अलग अवार्ड मिले हैं। हर बच्चे ने उसको बहुत एंजॉय किया।
दरअसल माध्यमिक वित्त विहीन शिक्षक महासभा के बैनर तले जिले के तमाम वित्त विहीन शिक्षक समान कार्य समान वेतन की मांग को लेकर धरने पर बैठे हैं, जहां शिक्षकों ने यूपी बोर्ड की उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन का बहिष्कार किया हुआ है। जहां रोजाना शिक्षक विभिन्न तरीकों से सरकार का विरोध करते हुए प्रदर्शन कर रहे हैं। सोमवार को शिक्षकों ने एक और नया प्रदर्शन किया, जहां शिक्षकों ने नगर में भीख मांगकर सरकार का विरोध किया। इस दौरान शिक्षकों ने नगर में कई मार्गों पर हाथों में कटोरे लेकर भीख मांगी, जहां शिक्षकों ने सरकार से समान कार्य समान वेतन लागू किए जाने की मांग की है।
देखिए भाई साहब, ये जो सरकार है, ये सरकार हिटलर शाही रवैया अख्तियार किए हुए है। अभी हमने बोर्ड परीक्षा का बहिष्कार किया था, फिर हमने बोर्ड जो परीक्षा है उनका मूल्यांकन का बहिष्कार किया, लेकिन सरकार के कानों में जू नहीं चल रही। हमने जब सरकार इतनी मतलब भुखमरी के कगार पर है तो वित्तविहीन अध्यापकों ने ये निर्णय लिया है। पूरे प्रदेश में और हर जनपद में वित्तविहीन अध्यापक आज भीख मांग रहे हैं और ये सरकारी खजाने में जमा करेंगे ताकि सरकार को कुछ शर्म आए और वो इनकी कुछ सुध ले।
सोमवार को नंबर 2 चुंगी से प्रत्येक वर्ष की भांति इस वर्ष भी महामाई की शोभा यात्रा बड़े ही हर्षोल्लास के साथ निकाली गई। यह शोभा यात्रा नगर के मुख्य मार्गों से होकर निकाली गई, जिसमें भारी संख्या में श्रद्धालु शामिल हुए। इस शोभा यात्रा में विभिन्न बैंड और झांकियां आकर्षण का केंद्र बनी रही। इस दौरान पुलिस प्रशासन द्वारा सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम किए गए थे।
ये शहर में से निकाली गई है खटीकान मोहल्ले से। माता रानी की शोभा यात्रा है। अब की बार ये 12वीं शोभा यात्रा है। तो वैसे तो प्राचीन काल से चलता रहा, लेकिन शोभा यात्रा के रूप में हमारे समाज ने 12वीं शोभा यात्रा है।
कि आज की यात्रा अखिल भारतीय सचिव धनखड़ महामाई युवा विकास सेवा समिति है, उसके बैनर पर निकाली गई। महामाई जी की प्रत्येक वर्ष बहुत विशाल शोभा यात्रा निकालते हैं। ये 12वीं विशाल शोभा यात्रा है। ये 12 झांकियाँ है और 4 बैंड है हमारे, और ढोल है, डीजे है, और भारी संख्या में जो सर्व समाज की महिलाएं हैं, कलश यात्रा है, बहुत विशाल कलश यात्रा है।
और आज के अंक में बस इतना ही। कल फिर से हाजिर होते हैं कुछ और नई ताजा खबरों के साथ। तब तक देखते रहिए सिटी हलचल, खबर जरा हटकर।